राइट। देखो जी, इंस्टीट्यूट ना क्या हो गया है कि एक ऐसी मशीनरी बन गई है जिसमें एक छोटा से छोटा काम करने के लिए भी ना बहुत सारे पुर्जों को हिलाना पड़ता है। रेड टेपिज्म जिसे बोलते हैं, ब्यूरोक्रेसी बोल लीजिए, बहुत सिंपल शब्दों में बोलो तो ब्यूरोक्रेसी बोल लीजिए, वो आ गई है कि एक छोटा सा स्टेप भी लेना है ना तो बहुत सारी मशीन्स को आपको ऑन करना पड़ेगा, तब जाके वो एक, एक मूवमेंट हो पाएगी। खासकर जब स्टूडेंट मैटर्स पे बात आती है तो मुझे लगता है कि इंस्टीट्यूट का बिहेवियर सही नहीं था और सही नहीं है। हंड्रेड परसेंट केसेस बेकार हैं ऐसा नहीं है, कुछ केसेस में बहुत ज़्यादा दुख हो जाता है। एंड मैं आपको बहुत अपफ्रंट बोलता हूँ, न्यू कोर्स से मेरी एक्सपेक्टेशन जीरो है, जीरो है।
अरे
क्यों है मैं आपको बता देता हूँ, मैं आपको बता देता हूँ क्यों है। आप देख लीजिएगा, जो जो ओल्ड कोर्स में जिस जिस सब्जेक्ट में जैसा है वो वैसा ही आने वाला है। किताबों के अंदर का कलर चेंज कर देने से किताबों के अंदर की बातें चेंज नहीं हो जाती हैं, राइट।
राइट,
वो ही कॉपी पेस्ट होकर किताबें बनती रहेंगी। मैं आपको ये कैसे बता पा रहा हूँ यार, मेरे को दस पंद्रह साल हो गए, राइट।
एक्सपीरियंस।
और मैं, और मैं दस पंद्रह साल से देख रहा हूँ ये क्या हो रहा है। मैं बच्चों को सिर्फ ये बोलना चाहता हूँ, देखो आपको मैं एक रामबाण तरीका बताता हूँ, आपको इस चीज़ की कभी टेंशन नहीं होगी। आप इंस्टीट्यूट से एक्सपेक्ट करना छोड़ दो, जीरो एक्सपेक्टेशन रखो, बस आप अपने आप से एक्सपेक्ट करो। और जिस दिन आपने इंस्टीट्यूट से अपना एक्सपेक्टेशन छोड़ दिया, आप प्लीज, आपको उसके बाद जो है कोई दुखी नहीं होगा। आप बस ये देखो कि आप अपना गेम ये मत खेल के आओ कि मुझे पचास नंबर लाने, आप गेम खेल के आओ कि मुझे अस्सी लाने, कर ले जिसमें दम है फेल, मुझे अस्सी की जगह पे सत्तर आ जाएंगे, साठ आ जाएंगे, पचपन आ जाएंगे, पचास आ जाएंगे। इतना मार्जिन तो मैं आपको देके चलूंगा कि आप अस्सी नंबर का अच्छा से पेपर करके आओगे तो पचास से पास हो जाओगे। इंस्टीट्यूट से किसी तरह की कोई भी एक्सपेक्टेशन ना रखे। इंस्टीट्यूट के अंदर पॉलिटिक्स जो है वो कूट कूट के भरी हुई है। icai एज अ बॉडी क्या है, वो काउंसिल मेंबर से बनी हुई एक बॉडी है। अब वो काउंसिल मेंबर से हमारी शिकायत है, हमारी इंस्टीट्यूट से क्या शिकायत होगी यार? और काउंसिल मेंबर से भी क्या शिकायत करूं? सिस्टम देखो ना आप, प्रेसिडेंट साहब एक साल के लिए रहेंगे, ठीक है, वो जितने समय तक सिस्टम को समझेंगे उतने समय तक भाई साहब उनका टर्म खत्म हो जाता है। वो अपना आ, आ, अपना आधे से ज्यादा समय तो वो इंस्टीट्यूट के लिए घूमने में निकाल देते हैं कि आज दुबई जा रहे हैं जी, आज यूएस जा रहे हैं जी, आज वहां लाइजनिंग करनी है, आज उनसे बात करनी है।
राइट, बिल्कुल सही है।
ब-, बच्चों की कौन सुनेगा? मैं, मैं तो बहुत इस बारे में बहुत भरा बैठा रहता हूं मैं, और मुझे लगता है कि यार मैंने तो सिर्फ इसका एक ही रास्ता निकाला है, इंस्टीट्यूट से एक्सपेक्ट करना छोड़ दो, बिल्कुल एक्सपेक्ट करना छोड़ दो। आप अपने अपने काम पे ध्यान लगाओ, अपनी पढ़ाई पे ध्यान लगाओ, अपने करियर पे ध्यान लगाओ। आप कोई भी फेज उठा के देख लो ना, आप कैंपस प्लेसमेंट के बारे में Linkedin पे एक बार पोस्ट पढ़ के देख लो, प्लीज एक बार Linkedin पे सर्च करो icai campus placement, जितनी पोस्ट मिले आपको सब पढ़ लो। सौ में से नब्बे पोस्ट आपको ये कहती हुई मिलेंगी भैया क्या, क्या बेकार सिस्टम है, क्या सड़ा हुआ सिस्टम है, ये कहते हुए मिलेंगे आपको, ठीक है ना।
हाँ।
तो वो सिस्टम इनको अब, और हमें कॉन्सेप्ट तो पढ़ाया जा रहा है Strategic Management में बीपीआर, बिजनेस प्रोसेस रीइंजीनियरिंग, जिसमें कहा जाता है you have to start from the very scratch, आपको मार्जिनल इंप्रूवमेंट्स नहीं करनी है, और आप खुद वही लीपा पोती करे जा रहे हो, न्यू कोर्स आ गया जी, क्या करूं मैं न्यू कोर्स का यार, जब न्यू कोर्स में आपने सिलेबस वही डालना है।
Sir, as sorry to interrupt, but as a student हम किससे मांगेंगे?
हाँ, मैं आपको, हाँ
आज कोई बच्चा है तो अपने मम्मी पापा से अप्रोच करेगा, तो एज अ हमारे लिए तो हमारे मम्मी पापा इंस्टीट्यूट ही है, तो अब आदमी किससे एक्सपेक्ट करता है?
हाँ हाँ हाँ, मैं यही तो, तभी तो मैं बोल रहा हूँ कि मैं बताता हूँ इस पे आपको, मैं अपनी बात एक बार कंप्लीट कर लूँ।
तो
मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। जीएसटी में एग्जेम्पशंस है, जीएसटी के सिलेबस में एग्जेम्पशन है, कभी पूरी पढ़ी है आपने?
राइट।
सच सच बताना, सारी याद करी आपने? कोई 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 थॉट है इसके पीछे का कि एग्जेम्पशन सारी डाल दो? मैंने कई बार इनसे बोल दिया भैया ये एग्जेम्पशन हटा दो, बच्चों को आप दस एग्जेम्पशन पढ़ा दो, पंद्रह पढ़ा दो, जो सबसे ज्यादा इंडस्ट्री में यूज होती है वो पढ़ा दो।
रेलेवेंट।
फॉर एग्जाम्पल आप रेंटिंग ऑफ रेजिडेंशियल ड्वेलिंग वाली एग्जेम्पशन पढ़ा दो यार बच्चों को, जरूरी है वो। लेकिन आप क्या क्या पढ़ा रहे हो उनको? आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन की एग्जेम्पशन पढ़ा के उसे क्या करवा रहे हो, क्यों पढ़ा रहे हो? एक बात।
राइट, बिल्कुल करेक्ट।
दूसरी बात मैं आपको बताता हूं, Audit के सिलेबस पे जरा बात कर लेते हैं। Audit के सिलेबस में चैप्टर नंबर नाइन उठा लो इंटरमीडिएट के करंट सिलेबस में, और चैप्टर नंबर थर्टीन उठा लो। क्या पढ़ा रहे हो आप बच्चों को वहां पे? होटल और सिनेमा का Audit कैसे होता है, एक पेज में आपने कवर करा दिया। और वो कब से चला रहा है आप मानोगे नहीं, जब मैं सीए कर रहा था वो तब से ऐसा ही है सिनेमा वाला आंसर, तब से ऐसा ही है। अरे भाई बुक माई शो के बारे में लिख दो वहां पे, कुछ लिख दो, बुक माई शो पे टिकट कैसे बुक होती है, ऑनलाइन टिकटिंग के बारे में कुछ लिख दो। कुछ नहीं लिखा तुमने, तुम बोल रहे हो चेक कर लो भैया टिकट बुक अलग अलग है कि नहीं है। तो सारी की सारी बात आके वहीं अटक जाती है कि आप मुंबई में हो तो मुंबई की भाषा में बोलूं कि बड़ी बड़ी बातें और वड़ा पाव खाते, सारी की सारी बात जो है वहीं आके अटक जाती है कि भाई हमने अपना विजन तो बना दिया, world second largest accounting body, developer of trusted and independent professional with world class competencies in accounting, auditing, financial reporting, financial management, business advisory services. But साहब कहने से नहीं होगा ना, करने से होगा, है ना।
करेक्ट सर, करेक्ट, बिल्कुल करेक्ट सर।
तो ये मेरी रिक्वेस्ट है इंस्टीट्यूट से कि प्लीज आप एक्शन ऐसा लीजिए जो ग्लोबल एनवायरनमेंट के साथ मैच करता हो। और मैं आपको एक बात और बताता हूं, एक काम करना, जो इन्होंने नया सिलेबस निकाला है ना ऑडिटिंग का, और एसीसीए का जो सिलेबस है उसे सामने रख के देख लेना, एसीसीएस के लेवल का ऑडिटिंग का, ऐसे लगेंगे मैच होते हुए। इन्होंने फ्रेमिंग भी वैसे करी है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि भाई ये क्वेश्चन पता है क्या पूछेंगे? Inherent limitation of internal control बता दो। और एसीसी वाले क्वेश्चन पता है क्या पूछेंगे? एसीसी वाले आपको एक केस स्टडी देंगे और उसमें बोलेंगे ये बिजनेस है, इस बिजनेस में ये ये एक्टिविटी हो रही है, इन्होंने ये सीसीटीवी कैमरा लगाया है, यहां पे ऐसे अटेंडेंस होती है, यहां पे जो है ऐसे गुड्स रिसीव नोट इशू होता है। अब बताओ इंटरनल कंट्रोल में क्या क्या प्रॉब्लम है इनके इनकी इस केस में।
करेक्ट, क्वेश्चन सेम है बट पूछने का तरीका चेंज हो गया।
और यस, और साथ साथ में ये बताओ कि ये बताओ कि उस इंटरनल कंट्रोल की प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे किया जाएगा।
That is only
अब है क्या ना, ये सब का कारण एक आप मुझसे पूछोगे एक सिंपल वर्ड बताऊं इस सब के कारण में आलस, आलस है इसका कारण कि भाई आप केस स्टडी नहीं बना पा, आप मतलब मैं तो इस बात को लेकर हैरान हूं, इंस्टीट्यूट जो एमसीक्यूज आपसे पूछता है, इंस्टीट्यूट ने बहुत अच्छा काम किया कि भाई उसने चार पेपर के अंदर थर्टी मार्क्स ईच के एमसीक्यू इंट्रोड्यूस किए, इंटरमीडिएट लेवल पे भी और फाइनल लेवल पे भी, बट वो एमसीक्यू इंस्टीट्यूट क्यों नहीं देता है बच्चों को, मुझे बताओ। रीजन सुनोगे आप?
that is ji.
Reason ये है कि ओहो हमारे पास तो एमसीक्यूज कम है, अगर हम वो बच्चों को दे देंगे तो बच्चों के पास चले जाएंगे एमसीक्यूज, अगली बार भी हमने वही पूछना है। एक बात मैं, एक बात मैं आपसे और पूछता हूं, जब सिस्टम की बात चल रही है, सजेस्टेड आंसर मतलब ये ना सिस्टम सड़ा नहीं हुआ है, यहां पे बोलूंगा कि इंस्टीट्यूट क्रूअल है, क्रूअल।
Right, right, right.
सजेस्टेड आंसर, एग्जाम खत्म हुए, एग्जाम खत्म होने के, ध्यान से सुनिएगा इस बात को, एग्जाम खत्म हुए, एग्जाम खत्म होने के बाद रिजल्ट आ गया, रिजल्ट आने के बाद एक महीना निकल गया, उसके बाद आप सजेस्टेड आंसर दे रहे हो। क्यों? क्योंकि आपको डर लग रहा है कि बच्चा अगर सजेस्टेड आंसर पहले दे दिया तो बच्चा अपना क्वेश्चन उससे मैच करवाएगा, अपना आंसर उससे मैच करेगा और फिर आपको फिर चिट्ठी लिखेगा कि मेरा आंसर तो मैच हो रहा था, आपने मार्क्स क्यों नहीं दिए। तो ये, ये चीज, ये चीज जो है मैं पूछना चाहता हूं कि ऐसा क्यों किया?